नमस्कार, education 360 degree में आप लोगों का हार्दिक स्वागत है। आज के इस वीडियो में हम लोग जानेंगे vaishvikaran के बारे में। देखिए, vaishvikaran एक ऐसी अवधारणा रही है जो कि शीत युद्ध की समाप्ति के बाद अस्तित्व में आई। शीत युद्ध की समाप्ति जब 1990 के आसपास हो चुकी थी, 1991 में जब सोवियत संघ का विघटन हो गया, उसके बाद से vaishvikaran की जो प्रक्रिया है वो बहुत ज़्यादा तेज हुई और vaishvikaran की अवधारणा पूरे विश्व के सामने आई। तो आइए चलिए सबसे पहले हम शुरू करते हैं ये जानना कि vaishvikaran का अर्थ क्या है। देखिए, vaishvikaran का अर्थ है vaishvikaran विश्व के विभिन्न हिस्सों में विचारों, पूंजी, वस्तुओं तथा आजीविका की तलाश में लोगों की आवाजाही से विश्वव्यापी पारस्परिक जो जुड़ाव है वही vaishvikaran है। कहने का तात्पर्य बिल्कुल क्लियर है कि vaishvikaran एक ऐसा कंसेप्ट है जिसमें दुनिया के एक हिस्से से दूसरे हिस्से में जब विचार आदान प्रदान होते हैं, विचार एक जगह से दूसरे जगह पर जाएं, या पूंजी एक देश से एक जगह से दूसरे देश में जाए, या वस्तु एक जगह से दूसरी जगह पर पहुंचती है, या फिर लोग अपने जीवन को चलाने के लिए आजीविका की तलाश में जब लोग एक जगह से दूसरी जगह जाते हैं, तो इस से एक विश्व में पूरा पारस्परिक जुड़ाव का कंसेप्ट सामने आता है और दुनिया भर के लोग एक दूसरे से जुड़ाव महसूस करते हैं, और यही vaishvikaran है। vaishvikaran के अंतर्गत सबसे इंपॉर्टेंट बात क्या है? प्रवाह। प्रवाह यहाँ बहुत इंपॉर्टेंट है vaishvikaran के कंसेप्ट में, और प्रवाह कई प्रकार का हो सकता है, कई तरह का हो सकता है। सबसे पहली बात है कि विश्व के एक हिस्से से विचारों का दूसरे हिस्से में पहुंचना। दूसरी बात, पूंजी का एक देश से, एक स्थान से किसी दूसरे स्थान पर पहुंचना। साथ ही साथ वस्तुओं का कई कई देशों में एक देश से दूसरे देश में पहुंचना, या लोग जब अपना जीवन चलाने के लिए आजीविका की तलाश में एक हिस्से से दूसरे हिस्से में जाते हैं, एक देश से दूसरे देश में जब जाते हैं, तो हम उस प्रक्रिया को एक vaishvikaran की avdharna के तौर पर देखते हैं। और देखिए, यहाँ सबसे इम्पॉर्टेंट बात यह है कि vaishvikaran के कारण जब विश्व के विभिन्न जो हिस्से हैं उसमें विचार, पूंजी, वस्तु या लोगों की आवाजाही जो बढ़ती है, उससे विश्वव्यापी पारस्परिक जो जुड़ाव की अवधारणा है वो लगातार बढ़ती रही है, निरंतर पैदा होती रही है और वो अभी भी कायम है। और ऐसी अवधारणा, ये सारी जो चीज़ें मैंने आप लोगों को बताई, ये सन 1990-91 में जब शीत युद्ध खत्म हो रहा था उस समय के बाद से लेकर vaishvikaran की जो अवधारणा है लोगों के दिमाग में, विश्व के सामने बहुत ज़्यादा तेज़ी से उभर कर आई। देखिए, vaishvikaran एक बहुआयामी अवधारणा है, ये एक मल्टी डायमेंशनल कंसेप्ट है। इसके अंदर राजनीतिक, आर्थिक, सांस्कृतिक, ये सारी बातें शामिल हैं और हम इसमें आगे चर्चा करेंगे कि आखिरकार राजनीतिक, आर्थिक और सांस्कृतिक जो वैश्वीकरण के प्रभाव हैं उसमें किस तरीके से पॉजिटिव और नेगेटिव इम्पैक्ट पड़ते हैं। ये बहुआयामी जो अवधारणा है इसमें राजनीतिक, आर्थिक और सांस्कृतिक जो बातें हैं ये शामिल की जाती हैं वैश्वीकरण के अंतर्गत। कहने का अर्थ यह है कि राजनीतिक तौर पर जो कंसेप्ट हम लोग किसी दूसरे देश से अपना रहे हैं, हम किसी दूसरे देश के अंदर जो राजनीतिक अवधारणाएँ प्रचलित हैं उन अवधारणाओं में जो खास खास बातें हैं उन अवधारणाओं का, उन कंसेप्टों का दूसरे देशों में प्रचलन बहुत ज़्यादा तेज़ी से बढ़ता चला जा रहा है। साथ ही साथ आर्थिक स्तर पर यदि कोई देश किसी प्रकार का सुधार करने का प्रयास कर रहा है या किसी आर्थिक ऐसे सहारे की मदद ले रहा है जिससे अर्थव्यवस्था को सुधारने का प्रयास किया जा रहा है, या सांस्कृतिक रूप से किसी देश में एक देश की कोई ऐसी संस्कृति है जो बहुत ज़्यादा अच्छी है तो दूसरे जो देश हैं उन चीज़ों को अपनाने का प्रयास करते हैं। जैसे कि यदि हम पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन में देखें तो अमेरिका के अंदर पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन के अंदर, लोक प्रशासन के अंदर जो भी कंसेप्ट सामने आता है, दुनिया के बाकी के देश लोक प्रशासन के अंदर उन सारी चीज़ों को अपनाने का प्रयास करते हैं। तो देखिए, वैश्वीकरण एक मल्टी डायमेंशनल कंसेप्ट है, एक बहुआयामी अवधारणा है जिसके अंतर्गत राजनीतिक, आर्थिक और सांस्कृतिक बातें भी शामिल हैं। आइए इसके बाद हम हम चर्चा कर लेते हैं वैश्वीकरण के क्या कारण रहे, किस किस कारण से वैश्वीकरण की अवधारणा का उदय हुआ। सबसे पहला जो कारण है वो बहुत ही इम्पोर्टेंट कारण है और बहुत ही महत्वपूर्ण है। देखिए, वैश्वीकरण की अवधारणा के अस्तित्व में आने का एक जो सबसे बड़ा फैक्टर काम किया वो ये था कि प्रौद्योगिकी, टेक्नोलॉजी, साथ ही साथ संचार साधनों का इनमें उन्नति होना। वैश्वीकरण की जो प्रक्रिया थी, वैश्वीकरण की जो अवधारणा थी, ये टेक्नोलॉजी की वजह से, टेक्नोलॉजी जैसे जैसे डेवलप होती चली गई, एक देश के अंदर मान लीजिए कोई टेक्नोलॉजी बहुत ज़्यादा तेज़ी से उभर कर सामने आई, मान लेते हैं एक पेन या पेंसिल बनाने की कोई मशीन थी जो एक देश में, पर्टिकुलर किसी देश में एक्स कोई देश है उसके अंदर निर्मित हो गई, तो अब बाकी के देशों ने भी पेन या पेंसिल बनाने के लिए एक्स जो देश है उसकी मशीन का इस्तेमाल करना शुरू किया, वहाँ से उस मशीन को खरीदना शुरू किया और अपने देश में उन मशीनों को स्थापित करने का प्रयास किया। तो इस तरह से जब वैश्वीकरण के अंतर्गत इस वैश्वीकरण की पूरी प्रक्रिया में टेक्नोलॉजी जैसे जैसे तेज़ी से बदलने लगी, वैसे वैसे वैश्वीकरण की अवधारणा लोगों के सामने आने लगी और लोग तकनीक का आदान प्रदान करने लगे। और जब तकनीक का आदान प्रदान करने लगे तो वैश्वीकरण की जो अवधारणा थी, वैश्वीकरण में विचारों का, वस्तुओं का आदान प्रदान होने लगा, लोगों की एक जगह से दूसरी जगह पर आवाजाही होने लगी। साथ ही साथ वैश्वीकरण की उन्नति का, वैश्वीकरण की अवधारणा के बनने का एक बहुत बड़ा कारण था संचार साधनों में उन्नति का होना। देखिए, टेक्नोलॉजी जैसे जैसे बढ़ी वैसे ही वैसे संचार के जो साधन थे, कम्युनिकेशन के जो साध्य साधन थे, वो सभी साधन बहुत तेज़ी से डेवलप हुए। जैसे आप लोग अगर अभी आज से 30-40 साल पहले भारत की स्थिति को अगर आप देखें तो वहाँ कंसेप्ट जो था संचार करने के लिए, कम्युनिकेशन करने के लिए क्या था, हम लोग पहले तीस चालीस साल पहले भारत के लोग जो थे वो एक पत्र के माध्यम से एक लेटर लिखकर अपने विचारों का आदान प्रदान किया करते थे। एक जगह से दूसरी जगह यदि कोई संदेश भेजना है तो हम लेटर का यूज़ करते थे। फिर धीरे धीरे कर कर टेलीफोन, वायर वाले टेलीफोन, जो लैंडलाइन टेलीफोन हुए, वो टेलीफोन्स का आना शुरू हुआ और जो पत्र पहले चार या पाँच दिन के अंदर या एक हफ्ते के अंदर पहुंचता था, कोई भी सूचना एक स्थान से दूसरे स्थान पर चार चार पाँच पाँच छः छः दिन के अंदर या लगभग एक एक सप्ताह के बाद पहुँचती थी। अब संचार के साधन बहुत ज़्यादा तेज़ी से उन्नत हो गए थे और अब वो लैंडलाइन जो टेलीफोन हुआ करते थे उन संचार के साधन की वजह से अब वो सूचना तुरंत बहुत तेज़ी से प्रवाहित होने लगी। एक जगह से दूसरी जगह बैठे-बैठे लोग टेलीफोन पर सभी प्रकार का संचार कर पाते थे। साथ ही साथ धीरे-धीरे टेक्नोलॉजी और परिवर्तित हुई। अब लोगों के हाथ में मोबाइल आ गया, इंटरनेट आ गया, ईमेल जैसी सुविधाएं आ गई। तो इन संचार के साधनों में जो उन्नति हुई, इसके कारण वैश्वीकरण बहुत ज़्यादा तेज़ी से बढ़ा। इसकी वजह से पूंजी एक देश से दूसरे देश में गई, विचार एक जगह से दूसरे देश में गए, साथ ही साथ वस्तुओं का एक जगह से दूसरी जगह आना जाना शुरू हुआ। अब देखिए, टेक्नोलॉजी और संचार के साधनों की वजह से वस्तुओं का, विचारों का आना जाना कैसे संभव हुआ? देखिए, आज के आज के टाइम में यदि हम किसी बाहर की कंट्री से कोई सामान मंगाना चाहें तो हम बहुत आसानी से ऑनलाइन किसी भी वेबसाइट से, जो ऑनलाइन वेबसाइट या ऑनलाइन कोई ऐसा सेलर है जो कि बाहर की किसी कंट्री से आपको सामान उपलब्ध करा रहा है, तो ऐसी परिस्थिति में आप उस वेबसाइट का इस्तेमाल करते हुए आप अपने लिए किसी भी बाहर की कंट्री से कोई भी सामान मंगा सकते हैं। तो इस प्रकार से जब धीरे-धीरे प्रौद्योगिकी में उन्नति हुई, संचार साधनों में उन्नति हुई, तो वैश्वीकरण का जो कंसेप्ट था वो भी बहुत तेज़ी से बढ़ने लगा। और साथ ही साथ देखिए, अगर आज से हम 20 या 25 साल पहले या 30 साल पहले की बात करें तो एप्पल, जो कि अमेरिका की एक कंपनी है, एप्पल का कोई अगर प्रोडक्ट हमें चाहिए होता था इंडिया में, तो हम एप्पल के प्रोडक्ट को ऑनलाइन परचेज़ ही नहीं कर सकते थे। हमारे लिए संभव नहीं था कि अमेरिका का कोई सामान हम लोग ऑनलाइन परचेज़ कर सकें और डायरेक्ट हम लोग उसे मंगा सकें। पहले हम लोग वेट करते थे कि हमारा कोई जानने वाला, हमारी कोई पहचान वाला अमेरिका में रह रहा है, हमारा कोई रिलेटिव या रिलेटिव का कोई रिलेटिव या किसी दोस्त का जानने वाला कोई रिलेटिव अमेरिका में रह रहा है, तो जब वो भारत आए, जब वो इंडिया आए, तो हम उससे अपना सामान मंगा लेते थे। लेकिन अब आज के समय में संचार साधन, प्रौद्योगिकी, टेक्नोलॉजी इतनी ज़्यादा उन्नत हो गई है कि हम घर बैठे-बैठे फ्लिपकार्ट, अमेज़ॉन जैसे जो वेबसाइट हैं, इन वेबसाइट्स का, इन ऐप्स का इस्तेमाल करते हुए हम दुनिया भर के देशों का सामान अपने देश में मंगा सकते हैं। साथ ही साथ देखिए, जो लोग बिजनेसमैन हैं, जो कि चाइनीज़ किसी सामान का बिज़नेस करते हैं, चाइना से सामान मंगाते हैं, उनके लिए ये पॉसिबल नहीं है कि हर बार सामान लेने के लिए वो चाइना ही जाएं। वो क्या कर रहे हैं आजकल आजकल अलीबाबा डॉट कॉम जैसी वेबसाइट जो हैं वो बहुत उन्नत हो गई हैं और अलीबाबा डॉट कॉम पर यदि आप किसी भी चाइनीज़ सामान का ऑर्डर करते हैं तो आपको चाइना जाने की, चीन जाने की ज़रूरत नहीं है। आपको चीन में अलीबाबा डॉट कॉम के जो सेलर्स हैं वो वहाँ से आपके लिए वो प्रोडक्ट जो आप सामान मंगा रहे हैं उस सामान को आपके पास भेज देंगे, आपको आपके एड्रेस पर पहुंचा देंगे। तो देखिए, जैसे जैसे प्रौद्योगिकी, टेक्नोलॉजी, संचार के साधन, कम्युनिकेशन की जो साधन थे, इन साधनों में उन्नति हुई, वैसे वैसे vaishvikaran की जो प्रक्रिया थी वो बहुत ज़्यादा तेज़ी से सामने आने लगी। तो ये एक बहुत ही इम्पॉर्टेंट फैक्टर रहा है vaishvikaran के बढ़ावा देने के लिए, vaishvikaran को बढ़ावा देने के लिए। देखिए, साथ ही साथ vaishvikaran का जो एक अन्य कारण है वो है विश्व के सभी लोगों का एक दूसरे से जुड़ाव होना। कहने का तात्पर्य यह है कि जब लोग एक जगह से दूसरी जगह, एक देश से दूसरी देश में आना जाना शुरू कर गए तो लोगों के बीच में आपसी जुड़ाव होने लगा। साथ ही साथ जब एक जगह से दूसरी जगह वस्तुओं का आना जाना शुरू हुआ, एक देश से दूसरे देश में वस्तुओं का आदान प्रदान शुरू हुआ, टेक्नोलॉजी का आदान प्रदान शुरू हुआ, या लोगों का आदान प्रदान शुरू हुआ, या विचारों का आदान प्रदान शुरू हुआ, तो लोग एक दूसरे से बहुत ही तेज़ी से जुड़ाव महसूस करने लगे, जिसके कारण vaishvikaran एक बहुत तेज तेज गति से, तीव्र प्रक्रिया से सामने आने वाली अवधारणा बनकर हम लोगों के आज सामने है। देखिए, जब विश्व के जो लोग हैं वो एक दूसरे से जुड़ाव कैसे महसूस करते हैं, मान लीजिए आज आज के टाइम में देखिए आपके पास फेसबुक है, आपके पास ट्विटर है। यदि आप किसी ऐसे व्यक्ति से को जानते हैं जो कि अमेरिका में रह रहा हो या ब्रिटेन में रह रहा हो या किसी और कंट्री में रह रहा हो, आप उसके विचारों को जानना चाहें तो वो अपने विचार जब फेसबुक के माध्यम से या ट्विटर के माध्यम से या अन्य किसी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म के माध्यम से अपने विचारों को जाहिर करता है तो आपको वो विचार बहुत तेज़ी से मिल जाते हैं। तो ऐसे में जब विश्व के सभी लोग एक दूसरे से विचारों का तकनीक के माध्यम से आदान प्रदान कर रहे हैं, तो ऐसे में विश्व के जो सभी लोग हैं वो एक दूसरे से बहुत तेज़ी से जुड़ाव महसूस कर रहे हैं और जिसके कारण ये vaishvikaran की जो प्रक्रिया है वो बहुत तेज़ी से हम लोगों के सामने निकल कर आई है। उम्मीद करता हूँ मेरे द्वारा वीडियो में दी गई जानकारी आप लोगों को पसंद आई होगी। यदि आपको वीडियो में दी गई जानकारी पसंद आई है तो इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।